Hello everyone, I am Pramod Kumar Yadav. इस पर्टिकुलर वीडियो में जो Drosophila development का पार्ट थ्री डिस्कस करेंगे। पार्ट वन और पार्ट टू ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ दो वीडियो में। तो आज जो है पार्ट थ्री के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें जो भी बचा हुआ है Drosophila development में वो सब आज जो है कंप्लीट हो जाएगा इस वीडियो में। तो जो आज मेनली हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है सेगमेंटेशन जीन और पैरा सेगमेंट्स के बारे में। एक्चुअली सेगमेंटेशन जीन के बारे में हम कल भी डिस्कस किए थे जो प्रीवियस वीडियो था। तो प्रीवियस वीडियो में सेगमेंटेशन जीन का जो गैप जीन्स था हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो सेगमेंटेशन जीन में जो नेक्स्ट जीन है आज उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और पैरा सेगमेंट्स क्या होते हैं, पैरा सेगमेंट्स के बारे में जो है डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास से। पहले थोड़ा प्रीवियस क्लास के बारे में थोड़ा सा हम बता देते हैं। देखिए एक्चुअली जो पार्ट टू में हम डिस्कस किए थे इसमें जो एंटीरियर रीजन क्या था, एंटीरियर रीजन और पोस्टीरियर रीजन। तो एंटीरियर रीजन में बटन हेड, इम्पटी स्पाइरिकल, आर्थोडेंटिकल से जो ये तीनों जीन जो था गैप जीन हेड को लेके आ रहे थे। इसके बाद क्रूपेल, क्रूपेल क्या था वो थोरेक्स को लेके आ रहा है। इसके बाद जो है नृप्स जीन जो है एब्डोमेन के लेके आ रहा है और लास्ट में जो है जिएंट जो है वो टेल पोर्शन को लेके आ रहा है। तो ये जो प्रीवियस क्लास के बारे में है। तो आज की क्लास के बारे में शुरू करते हैं। देखिए आज जो Segment Polarity Genes है, जो सेगमेंटेशन जीन है, तो सेगमेंटेशन जीन में आप जो सेकेंड है वो पेयर रूल जीन्स, आप समझिए। अब पेयर रूल जीन्स क्या होता है पहले इसके बारे में समझिए। देखिए पेयर रूल जीन्स क्या होता है, देखिए पहले पॉइंट पाइए आप। Maternal genes along with gap genes activate pair rule genes. देखिए मैटरनल जीन्स, देखिए जैसे गैप जीन्स एक्टिवेट कैसे होता है, ये हम गैप जीन्स के बारे में बता चुके हैं। तो यहाँ जो पेयर रूल जीन्स होता है, पेयर रूल जीन्स कैसे एक्टिवेट होता है समझिए। मैटरनल जीन क्या करते हैं, एलांग विथ गैप जीन्स के साथ दोनों मिल के क्या करते हैं, ये जो पेयर रूल जीन को एक्टिवेट करते हैं। किसको एक्टिवेट करते हैं, पेयर रूल जीन को, which are primary and secondary. यहाँ देखिए गैप जीन्स के क्या था, एक ही था, लेकिन पेयर रूल जीन्स क्या दो टाइप के होते हैं, एक प्राइमरी पेयर रूल जीन्स होता है, दूसरा होता है सेकेंडरी पेयर रूल जीन्स। अब देखिए जब प्राइमरी सेकेंडरी हो गया तो इनके कुछ टाइप्स भी होंगे। देखिए क्या करता है, gap genes activates the primary pair rule genes which in turn activates secondary pair rule genes. जब प्राइमरी और सेकेंडरी दो हो गए तो अब देखिए जब प्राइमरी के एक्टिवेशन की बात आती है, प्राइमरी को एक्टिवेट करता है गैप जीन, गैप जीन क्या करता है, प्राइमरी पेयर रूल जीन को एक्टिवेट करता है। Then यह जो प्राइमरी पेयर रूल जीन है यह क्या करता है, सेकेंडरी पेयर रूल के जीन को जो है एक्टिवेट करता है। इसके बाद जब ये दोनों जीन एक्टिवेट हो जाएंगे फिर क्या करते हैं, देखिए pair rule genes divide the broad territory into two to three broad segment wide division. अब देखिए समझिए, जैसे कल हम डिस्कस क्या किए थे, जो प्रीवियस लेक्चर था कल का, उसमें हम डिस्कस किए थे क्या, मेनली हम डिस्कस किए थे हेड वाला रीजन, हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन और टेल। देखिए ये क्या था, हम मेजर मेजर की बात करें, हेड था, हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन और टेल्सन की बात करते हैं। तो ये जो था मे, मेजर मेजर डिवीजन था इसका। अब देखिए, अब ये जो हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन या टेल्सन रीजन है, अब इनको क्या करता है, पेयर रूल जीन क्या करता है, एक को टू टू थ्री सेगमेंट में डिवाइड करता है। जैसे हम कंसीडर करते हैं जो एब्डोमेन, एब्डोमेन को, तो इस क्या होता है, एब्डोमेन को टू टू थ्री सेगमेंट में डिवाइड, डिवाइड वो डिवाइड करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल होता है जीन, वो होता है पेयर रूल जीन्स। अब ये कैसे डिवाइड करेगा इसके बारे में जो है आगे बता रहे हैं। देखिए पहले इसके टाइप के बारे में जानिए। जो पेयर रूल जीन्स होता है, हम दो जीन के बारे में डिस्कस किए, एक प्राइमरी पेयर रूल जीन्स होता है और दूसरा होता है सेकेंडरी पेयर रूल जीन्स। अब जो प्राइमरी पेयर रूल जीन्स में कुछ जीन आते हैं, जैसे हेरी है, इवन स्किप्ड है, रन है, ये तीन जो होता है प्राइमरी पेयर रूल जीन्स होते हैं। इसके बाद जो सेकेंडरी पेयर रूल जीन्स में आता है, इसमें फ्यूजी तराजू, ओड स्किप्ड, स्लोपी पेयर्ड और पेयर्ड। ये जो जो सेकेंडरी पेयर रूल जीन है, इसके जो फोर टाइप होते हैं, तो इनको आपको याद करना पड़ेगा। एग्जाम एग्जाम में जो है सीरियल वाइज पूछता है, हम इसके बारे में लास्ट में डिस्कस करेंगे कैसे पूछा जाता है। देखिए अब देखिए अब यहाँ हम एक एक के बारे में बता रहे हैं। देखिए होता क्या है, जैसे स्टार्टिंग में क्या बताया था, जब एक कंडीशन रहता है तो वहाँ इंटीरियर पोर्शन में क्या होता है, इंटीरियर पोर्शन में आपको बाइक्वाइड और हंचबैक का कंसंट्रेशन देखने को मिलता है। और जो पोस्टीरियर रीजन होता है, पोस्टीरियर रीजन में क्या मिलेगा आपको, नैनोज और कार्डल का कंसंट्रेशन। यह क्या है, मैटरनल जीन है। अब ये मैटरनल जीन पहले क्या किए, गैप जीन को एक्टिवेट किए। क्या किसको एक्टिवेट किए, गैप जीन्स को। जब मैटरनल जीन गैप जीन्स को एक्टिवेट कर दिए, अब इसके बाद आता पेयर रूल जीन का। तो पेयर रूल जीन के एक्टिवेशन का टाइम आता तो वहाँ पेयर रूल जीन को एक्टिवेट करने के लिए जो होता है मैटरनल जीन और गैप जीन जो होता है दोनों रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जब पेयर रूल जीन एक्टिवेट हो जाता तो ये पेयर रूल जीन जो है, इसमें से पेयर रूल जीन जो एक Segment Polarity जीन को एक्टिवेट करता है और एक होता है होमियोटिक जीन्स। तो होमियोटिक जीन्स के लिए गैप जीन्स और पेयर रूल जीन्स, यहाँ देखिए जैसे एरो बना है, तो होमियोटिक जीन्स को एक्टिवेट करने के लिए गैप जीन्स और पेयर रूल जीन्स जो होता है दोनों रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और यदि हम Segment Polarity जीन की बात करें तो Segment Polarity जीन को एक्टिवेट करने के लिए सिर्फ जो है पेयर रूल जीन जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। अब देखिए, अब इनके बारे में एक जो कॉन्सेप्ट क्या है, high concentration of bicoid and hunchback promotes the even skipped while the Krüppel inhibit even skipped. देखिए कल हम कुछ जीन के बारे में आपको बताए थे, समझिए, जैसे हम उसमें जो ब्राड एरिया में आपको बताए थे, देखिए जैसे हम किस बात, किस जीन की बात कर रहे हैं, इवन स्किप्ड की। अब देखिए इवन स्किप्ड क्या लेके आता है, तो जैसे इवन स्किप्ड पहले समझिए है क्या, इवन स्किप्ड क्या है, इवन स्किप्ड जो है एक जीन है जो ए अभी बताया ना इवन स्किप्ड, देखिए यहाँ इवन स्किप्ड क्या है, प्राइमरी पेयर रूल जीन्स है। तो इवन स्किप्ड जो है प्राइमरी पेयर रूल जीन्स है। अब देखिए अब होता क्या है, जो बाइक्वायर्ड होता है, high concentration of bicoid and hunchback promotes the even skipped. जब बाइक्वायर्ड और हंचबैक का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, इनका मात्रा ज़्यादा होगा, तो ये क्या करते हैं, ये इवन स्किप्ड को जो है एक्टिवेट करते हैं। किसको एक्टिवेट करेंगे, इवन स्किप्ड को। बट एक जीन जो होता है क्रूपेल, क्रूपेल क्या करता है, क्रूपेल इनहिबिट करता है इवन स्किप्ड को। समझिए, देखा है इनहिबिशन का साइन लगा तो क्रूपेल जो होता है वो इनहिबिट करता है। इन सब का हम लास्ट में जो है समराइज करके बताएंगे, अभी आप ऑन the time being जो ध्यान रखिए इनको। अब देखिए, अब यहाँ जैसे बाइक्वायर्ड हंचबैक की हम बात कर रहे थे, बाइक्वायर्ड हंचबैक क्या किया था, बाइक्वायर्ड हंचबैक इवन स्किप्ट को जो है एक्टिवेट कर रहा था, लेकिन क्रूपेल क्या कर रहा था, क्रूपेल जो है इनहिबिट कर रहा है, इसको इनहिबिट कर रहा है। अब देखिए जैसे यदि इवन स्किप्ड क्या है, इवन स्किप्ड का देखिए एयर रीजन जो है प्रॉपर इवन स्किप्ड का है। जब बाइक्वायर्ड ज़्यादा था, जैसे जैसे बाइक्वायर्ड का कंसंट्रेशन जो पोस्टीरियर साइड कम हो रहा है इधर, तो ऐसे जो है ये जो है इवन स्किप्ड को एक्टिवेट करता है और हंच बैक के साथ एक्टिवेट करता है। लेकिन क्रूपेल क्या करता है, क्रूपेल देखिए क्रूपेल इधर है तो क्रूपेल क्या करता है, देखिए इधर जो इवन स्किप्ड को ये इनहिबिट करके रखा है, क्योंकि क्रूपेल क्या है, इधर क्रूपेल का कंसंट्रेशन ज़्यादा, जब क्रूपेल कंसंट्रेशन कम हो जाएगा तो वो यहाँ देखिए इवन स्किप्ड का जो है वो आपको जो है कंसंट्रेशन देखने को मिल रहा है एक्सप्रेशन। ये दो ग्राफ वाइज क्वेश्चन ये जो देखिए एग्जाम में ऐसे टाइप भी पूछा जाता है, इसको आप जो है प्रॉपर ध्यान में रखिएगा। कभी कभी ये जो है इसी तरह जो है ये क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा जाता है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। जैसे क्रूपेल यहाँ देखिए, जैसे यदि ग्राफ बना के दे दिया तो इसको ध्यान में रखिएगा, ये जो पर्टिकुलर क्रूपेल, क्रूपेल क्या करता है, इनहिबिट करता है। जो देखिए यहाँ से कंसंट्रेशन चला क्रूपेल का, यहाँ तक क्या हाई है। अब यहाँ के बाद जैसे जैसे क्रूपेल का कंसंट्रेशन कम हुआ वैसे यहाँ देखिए इवन स्किप्ड का जो है वो एक्सप्रेशन आ गया है। लेकिन और इधर देखिए जो हंच बैक और बाइक्वायर्ड, अब देखिए हंच बैक जो बाइक्वायर्ड है ये दोनों क्या करते हैं, जो दोनों एक्टिवेट करते हैं इवन स्किप्ड को। तो यहाँ देखिए इवन स्किप्ड का जो है आपको एक्सप्रेशन देखने को मिल रहा है। इस तरह जो है ग्राफ जो बना के एग्जाम में पूछता है। अब देखिए अब हम बात करेंगे सेगमेंट पोलैरिटी जीन का। तीसरा क्या था, segment polarity gene, gap genes हो गया, पेयर रूल जीन, अब आ गया सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स। अब समझिए देखिए सेगमेंट पोलैरिटी जीन हम कहाँ यहाँ शो किए थे, देखिए यहाँ था क्या था, पेयर रूल जीन्स आप देख चुके, गैप जीन्स हम देख लिए, पेयर रूल जीन्स देख लिए। अब इसके बाद हम बात करेंगे सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स के बारे में। अब देखिए अब इस सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स पर हम आते हैं। अब देखिए पहली बात सेगमेंट पोलैरिटी जीन को एक्टिवेट कौन करता है, gap genes along with pair rule genes, मतलब gap genes, gap genes, gap genes और प्लस इसके बाद पेयर रूल जीन्स दोनों मिलकर क्या करते हैं, सेगमेंट पोलैरिटी जीन को जो है एक्टिवेट करते हैं। यदि एग्जाम में कभी पार्ट दो में पूछा जा सकता है सेगमेंट सेगमेंट पोलैरिटी जो जीन होता है उसको कौन सा एक्टिवेट करता है, तो gap genes along with pair rule genes जो है सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स को जो एक्टिवेट करते हैं। इसके बाद देखिए और सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स का अब देखिए इसका फंक्शन क्या, रोल क्या आता है। Segmentation in Drosophila is because of segment polarity genes. देखिए इसके नाम से ही आपको क्लियर सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स, यह क्या करता है, ड्रासोफिला में सेगमेंटेशन करने का काम आता है। क्या करता है, ड्रासोफिला में सेगमेंटेशन करता है। Which divides the developing embryo into 14 segments. देखिए जो एम्ब्रियो होता है, जो एम्ब्रियो होता है, हम बताएंगे अभी लास्ट में इसको, इसमें टोटल यदि आप काउंट करेंगे लास्ट में डेवलपमेंट जब हो जाता है तो इसमें आपको टोटल 14 सेगमेंट मिलते हैं। कितने मिलते हैं आपको यहाँ टोटल जो 14 सेगमेंट मिलते हैं। तो इस पर्टिकुलर 14 सेगमेंट के लिए कौन सा जीन रिस्पांसिबल होता है, वो होता है सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स। तो कभी एग्जाम में आए कि नहीं, जो Drosophila development में 14 सेगमेंट्स आते हैं उसके लिए कौन सा जीन रिस्पांसिबल होता है, gap genes, pair rule genes, segment polarity genes या मैटरनल जीन्स। तो यहाँ आपको आंसर करना पड़ेगा because of segment polarity gene जो ड्रासोफिला में 14 सेगमेंट जो है वो आते हैं। अब देखिए, अब यहाँ ये जैसे इनके यदि एक्टिवेशन का हम जो एक पाथवे देखें तो शुरू में क्या करता है, मैटरनल जीन किसको एक्टिवेट किया, गैप जीन्स को। जब गैप जीन्स एक्टिवेट हो गया, समझिए जब गैप जीन्स एक्टिवेट हो गया तो गैप जीन्स, गैप जीन्स और मैटरनल जीन दोनों मिलके क्या किए, पेयर रूल जीन को एक्टिवेट किए। जब पेयर रूल जीन एक्टिवेट हुआ तो पेयर रूल जीन एक सिंगल जो सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स होता है उसको एक्टिवेट करता है, और इसके बाद देखिए गैप जीन्स मिलके इसके साथ क्या करता है, होम्योटिक सेलेक्टर जीन को एक्टिवेट करता है। यहाँ आपको समझ में आ गया होगा, तो होम्योटिक सेलेक्टर जीन को जो एक्टिवेट करता है। अब देखिए यहाँ जो यदि हम सेगमेंट पोलैरिटी जीन की बात करें तो कुछ जो सेगमेंट पोलैरिटी जीन आते हैं जैसे इंग्रेल्ड हुआ है, इंग्रेल्ड है, विंगलेस है, क्यूबिटस इंटरप्टस है, हेजहॉग है, फ्यूज्ड अर्माडिलो, पैट, गुजबरी और पेंगलियन, ये सब जो है आपको याद करना पड़ेगा। देखिए इसमें होता क्या है, इसमें क्वेश्चन का माध्यम समझिए। देखिए जैसे एग्जाम में क्या होता है, देखिए हम बता रहे हैं, जैसे हम क्या बताएं, एक गैप जीन्स बताए, gap genes, pair rule genes, pair rule genes, homeotic selector genes, ये सेगमेंटेशन जीन, देखिए segmentation gene, segmentation gene short में। तो इसमें क्या करता है समझिए, यह जैसे देखिए पहले क्या करेगा, मान लीजिए गैप जीन्स का, देखिए गैप जीन्स का कोई तीन, तीन या चार पर्टिकुलर नेम दे दिया, गैप जीन का चार नेम दे दिया, इसके बाद जो है पेयर रूल जीन से चार जीन आपको दे दिया, और इसके बाद सेगमेंटेशन जीन से जो है चार जो जीन का दे दिया। तो इसमें पता है, इसमें पूछेगा आपको एक्टिवेशन ऑर्डर। जैसे पहले क्या करता है, पहले जैसे कोई मान लीजिए इसका तीसरा, इसमें पूछेगा ऑर्डर कौन एक्टिवेट हुआ है, मान लीजिए इसका तीसरा है, इसका दूसरा, इसका तीसरा। तो इस तरह से आपको बताना पड़ेगा कि पहले जो है गैप जीन्स एक्टिवेट होता है, गैप जीन्स के बाद पेयर रूल जीन्स आएगा, पेयर रूल जीन्स के बाद सेगमेंटेशन जीन आएगा। इसको ऑर्डर पूछेगा कौन सा एक्टिवेट होगा, इसमें कैसे एक्टिवेट होगा, किस वे में। तो आप इस तरह ध्यान में रखिएगा। इसका जो क्वेश्चन पूछा गया प्रीवियस ईयर में आप चेक कर लीजिएगा CSIR-NET में।
यहाँ देखिए वही बात, जैसे primary pair rule genes, PRG for pair rule genes, secondary pair rule genes और एस पी, एस पी जी मतलब Segment Polarity Genes है। जैसे प्राइमरी पेयर रूल जीन्स में क्या हुआ, इवन स्किप्ड जो है, इवन स्किप्ड क्या करता है, विंगलेस को इनहिबिट करता है, विंगलेस को इनहिबिट करता है। बट इनको क्या करता है, जो सेकेंडरी पेयर रूल जीन्स होते हैं कुछ वो एक्टिवेट करता है। और जो एक सेकेंडरी पेयर रूल जीन्स होता है पेयर्ड, जिसे हम पेयर्ड कहते हैं, क्या कहता है, इंग्रेल्ड, इंग्रेल्ड को क्या करता है, एक्टिवेट करता है। बट कुछ सेकेंडरी पेयर रूल जीन्स जो होते हैं वो इंग्रेल्ड को इनहिबिट करते हैं, जैसे फूजी तराडू, ओज, ओट पेयर्ड, स्लोपी पेयर्ड, ये सब जो इसको इनहिबिट करते हैं। तो देखिए ये Segment Polarity Genes, अब इनको किस वे में कैसे इनका जो फंक्शन अभी बता रहे हैं आपको क्लियर हो जाएगा लास्ट तक। देखिए जैसे इंग्रेल्ड काम देखते हैं, इंग्रेल्ड क्या करता है, engrailed is responsible for segmentation. Engrailed का मेन फंक्शन जो है वो सेगमेंटेशन रोल में प्ले करता है, that is demarcate the boundary of segment. जैसे देखिए ड्रासोफिला का जो एम्ब्रियो होता है, जैसे मान लीजिए कोई सेगमेंट एक जो है एब्डोमेन हम ले रहे हैं, जैसे ए सपोज दैट एब्डोमेन, तो एब्डोमेन का जो ये बाउंड्री रीजन है, जो ये बाउंड्री वाला रीजन हुआ, इसको डिमार्केट करने का काम जो करता है वो सेगमेंटेशन, वो सेगमेंटेशन जीन करता है। कौन करता है, सेगमेंटेशन जीन करता है। और देखिए it is not the segment but the para segments are important for demarcating the boundary of the segment. अब यहाँ बात आती है पैरा सेगमेंट की। देखिए तो सेगमेंटेशन हुआ, demarcate the boundary of segment की बाउंड्री, अब इसमें एक पैरा सेगमेंट का कॉन्सेप्ट होता है। आप समझिए पैरा सेगमेंट क्या होता है। पैरा सेगमेंट समझना हो तो यहाँ आइए, पहले इसका जो स्टेटमेंट देखिए क्या है, para segments of the posterior compartment of one segment and anterior compartment of immediate posterior segment. अब समझिए जैसे इसका एक कहने का मतलब है, जैसे सपोज दैट आप T one, T two, T three जो है इनका जो आप मान लीजिए इनको यदि हाफ रीजन आप करेंगे, जैसे टी वन का हाफ करिए और ये टी टू का हाफ करिए, टी वन का हाफ करिए, तो देखिए जो टी वन का हाफ करेंगे तो टी वन का जो पहला सेगमेंट एंटीरियर आएगा और दूसरा पोस्टीरियर आएगा, और इसी तरह ये टी टू का हम दो सेगमेंट करें तो जो पहला एंटीरियर आएगा दूसरा पोस्टीरियर आएगा। तो अब जो पैरा सेगमेंट किसको कहते हैं, पैरा सेगमेंट, अब आइए इस रिटन स्टेटमेंट पर, para segments of the posterior compartment one segment and anterior compartment of immediate posterior segment. मतलब जो <coughs> सॉरी एक जो टी वन जो है इंटीरियर सेगमेंट का पोस्टीरियर रीजन और इसके इमीडिएट पोस्टीरियर रीजन का इंटीरियर सेगमेंट, ये दोनों मिला के क्या बनाते हैं, पैरा सेगमेंट बनाते हैं।
तो पैरा सेगमेंट अब समझ में आ गया होगा। जो पहला वाला, जो फर्स्ट वाला, उसका पोस्टीरियर सेगमेंट ए और इसके जस्ट इमीडिएट बाद वाला जो पोस्टीरियर, पोस्टीरियर का एंटीरियर, मतलब देखिए इस पर्टिकुलर जो टी टू का है, टी टू के यदि हम दो दो पार्ट में डिवाइड करें तो ए पोस्टीरियर होगा, ए एंटीरियर होगा। इसी तरह यदि टी वन को भी हम दो पार्ट में डिवाइड करें तो जो टी वन का है, टी वन का जो लेफ्ट साइड वाला ए एंटीरियर होगा, ए पोस्टीरियर होगा। तो पैरा सेगमेंट में क्या होता है, जो एंटीरियर होता है उसका पोस्टीरियर रीजन और जो इसके इमीडिएट पोस्टीरियर होता है उसका एंटीरियर रीजन जस्ट अपोजिट होता है, उसको हम पैरा सेगमेंट बोलते हैं। आप ध्यान में रखिएगा इसे। अब देखिए होता क्या, जो इंग्रेल्ड होता है, इंग्रेल्ड क्या करता है, expression is occurred the posterior side of the segment और anterior segment of para segment, while the wingless is always express just immediate anterior is engrailed. अब देखिए जैसे हम क्या अभी डिस्कस किए थे आपको, जैसे देखिए this is T one and this is T two. देखिए इनका यदि हम जो है पैरा सेगमेंट की बात करेंगे तो ए टी वन का एंटीरियर हो गया, ए टी वन का पोस्टीरियर हो गया, और यदि टी टू का भी हम दो रीजन डिवाइड करें तो टी टू का ए जो है एंटीरियर होगा, ए पोस्टीरियर होगा, और यह दोनों कंपार्टमेंट, इसका पोस्टीरियर इसका एंटीरियर मिला के इसको हम बोलते हैं पैरा सेगमेंट। अब देखिए engrailed expression is occurred the कर the posterior side of the segment, posterior side of the segment or anterior segment of para segment. समझिए पोस्टीरियर ए होगा, posterior side of the segment or anterior side of para segment. देखिए यदि हम सेगमेंट की बात करें टी वन के केस में तो ए रीजन जो है पैरा सेग, ए रीजन जो होता है पोस्टीरियर रीजन होगा, लेकिन यदि हम पैरा सेगमेंट के बारे में बात करें तो पैरा सेगमेंट के केस में इसको हम जो इंटीरियर कंसीडर करेंगे, तो इसी पर्टिकुलर रीजन में जो होता है इंग्रेल्ड का एक्सप्रेशन आता है, while the wingless is always express just immediate anterior to engrailed. और जो विंगलेस का एक्सप्रेशन आता है वो जहां इंग्रेल्ड का एक्सप्रेशन आएगा उसके जस्ट इमीडिएट इंटीरियर, मतलब इसके जस्ट यहाँ इस पोर्शन में जो है यहाँ जो है उसका एक्सप्रेशन आएगा, मतलब सेगमेंट के इंटीरियर साइड में। अब देखिए अब जो इसमें नेक्स्ट जीन है वो है homeotic selecter genes. देखिए अब homeotic selecter genes के बारे में बात करेंगे। इसमें क्या देखिए जो पेयर रूल जीन्स होता है, pair rule gene interact with segment polarity gene to regulate the expression of homeotic selector genes. तो जो homeotic selecter जीन है वो जो है पेयर रूल जीन और segment polarity जीन दोनों मिलके जो है इसको रेगुलेट करते हैं। किसको? Homeotic selecter genes को जो है रेगुलेट करते हैं। और इस जीन का मेन जो फंक्शन होता है, these genes provide identity to each and every segment. यह क्या करता है जो होम्योटिक, देखिए आप होम बॉक्स या होम सी के बारे में आप लोग मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में पढ़े होंगे तो वहाँ उसका मतलब होता है वही। तो यहाँ क्या होता है, जो homeotic selecter genes होता है, ये इसका जो मेन फंक्शन है वो है क्या करता है, सेगमेंट को जो आइडेंटिटी प्रोवाइड करता है, कौन सा पर्टिकुलर सेगमेंट क्या बनाएगा। इसके बाद क्या होता है, होम्योटिक जीन्स, इसका जो मेन लोकेशन होता है आपका, इसको लोकेशन जो क्रोमोजोम नंबर थ्री में जो है ड्रासोफिला में देखने को मिलता है। कहाँ मिलता है, क्रोमोजोम नंबर थ्री पे होता है। इसमें antennapedia complex और bithorax complex, दो कॉम्प्लेक्स जो है मिलके जो आपको homeotic selecter genes बनाते हैं। अब देखिए, अब antennapedia complex में कुछ जीन आते हैं, जैसे labial हुआ, क्या हुआ, antennapedia complex बात करें तो यहाँ आपको labial मिलेगा, probospedia मिलता है, डिफार्म्ड है, sex comb reduced है और antennapedia है। ये जो है antennapedia complex के जीन है। और bithorax की बात करें तो bithorax में आपको ultra bithorax, abdominal A, abdominal gene जो है, ये जो है थ्री डिफरेंट टाइप के जीन जो मिलते हैं। अब देखिए इनका पर्टिकुलर सबका जो काम क्या, अब देखिए यहाँ आइए, अब देखिए सपोज ये जो ड्रासोफि ये जो ड्रासोफिला क्रोमोजोम नंबर तीन है, यदि इसमें पर्टिकुलर सबका लोकेशन देखेंगे, देखिए यह क्या है, यह है labial, पहला जो है labial है, इसके जस्ट जो पोस्टीरियर साइड में आपको probospedia देखने को मिल रहा है, डीएफडी मतलब डिफार्म्ड है, डिफार्म्ड, इसके बाद एससीआर मतलब sex comb reduced और लास्ट में antennapedia. तो जो आपको antennapedia complex में कितने जीन है टोटल, पांच है। क्या है, labial, probospedia, deformed, sex comb reduced और antennapedia. और इसके बाद यदि हम bithorax complex की बात करें तो bithorax में आपको थ्री जीन देखने को मिलते हैं। क्या है, अल्ट्रा bithorax मतलब यूबीएक्स मतलब ultrabithorax, एब्डोमेन ए और एब्डोमेन बी। देखिए अब तो ये जीन हो गए, अब ये पर्टिकुलर जीन किस फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। देखिए यहाँ जो labial है, labial और डिफार्म्ड मिलके ड्रासोफिला में क्या बनाते हैं, वो हेड का डेवलपमेंट कराते हैं। इसके बाद जो प्रोबोस्पिड ए है, probospedia जिसे हम पीबी बोलते हैं, probospedia क्या करता है, ये एंटीना के लिए एंटीना का डेवलपमेंट करवाता है। ये जो बीच में यहाँ probospedia ये क्या करता है, ये एंटीना का डेवलपमेंट करवाता है। इसके बाद एस सी आर की बात है तो एस सी आर क्या करता है, ये टी वन सेगमेंट लेके आता है। टी वन मतलब थोरेक्स वन जो हम बताए थे, थोरेक्स में तीन रीजन होता है ना, वही टी वन, टी टू और टी थ्री। तो क्या करेगा, टी वन सेगमेंट के लिए आता है। और जो इसमें लास्ट antennapedia, antennapedia जो वो टी टू को लेके आता है, थोरेक्स टू को। अब देखिए, अब यदि हम बाई bithorax complex में बात करें तो इसमें जो यूवीएक्स है, ultra bithorax, ultra bithorax कौन सा सेगमेंट लेके आता है, टी थ्री सेगमेंट लेके आता है। और जो एब्डोमिनल ए है और एब्डोमिनल, एब्डोमिनल बी है, ये दोनों मिलके क्या करते हैं, एब्डोमिनल सेगमेंट लेके आते हैं। ये आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में ऐसे पूछता है कभी काल। इसमें क्या है, labial, labial और डिफार्म्ड मिलके हेड लेके आए, पीबी probospedia जो एंटीना लेके आता है, S C R T one लेके आता है, antennapedia टी टू और ultrabithorax टी थ्री लेके आता है, और एब्डोमेन ए और एब्डोमिनल बी जो है वो एब्डोमेन को लेके आते हैं। अब देखिए इनका यूज देखिए या फंक्शन जो होता है, फंक्शनल पार्ट यहाँ इसमें क्या होता है, जो एक होम्योटिक कॉम्प्लेक्स होता है, होम्योटिक कॉम्प्लेक्स क्या होता है समझिए, region between antennapedia and bithorax consist of 180 base pair nucleotides long region translated into 60 amino acids referred as home complex और होम रीजन। देखिए ये वाला जी जो रीजन है, ये जो बीच में जो रीजन है, इसी को हम बोलते हैं होम सी बॉक्स। ये कितने अमीनो एसिड का बना है, ये आपको टोटल जो है 180 अमीनो एसिड का जो है अमीनो एसिड का बना है। यदि इसके जो प्रोटीन बनेगा तो वो जो होता है 16 जो है 16 न्यूक्लियोटाइड्स का जो है वो बनाता है। अब देखिए इसका मतलब क्या है, और it is conserve from insect to mammal, या जो है इंसेक्ट से मैमल तक आपको कंजर्व मिलेगा, कंजर्व मतलब सेम ही मिलता है। अब देखिए अब हम बात करेंगे, देखिए मैमल में क्या होता है, mammal because of complexity the Hox gene are distributed in different chromosome. Mammal के केस में देखिए कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा होती है, इसलिए इसमें जो हॉक्स क्रोमोजोम होता है, हॉक्स जीन जो होता है वो कुछ डिफरेंट क्रोमोजोम पर पाया जाता है, जैसे टू हुआ, सिक्स हुआ, इलेवन और फिफ्टीन, ये four different type of genes पे जो है हॉक्स जीन जो, हॉक्स जीन जो पाया जाता है मैमल केस में। और देखिए जो हॉक्स जीन रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, प्रोवाइडिंग आइडेंटिटी एंड पैटर्निंग, ये जो होता है आइडेंटिटी और पैटर्निंग के लिए जो होता है रिस्पॉन्सिबल होता है। अब यहाँ आइए देखिए, जैसे एक डेवलपिंग एम्ब्रियो ड्रासोफिला का, अब इसमें देखिए स्टार्टिंग में आप देखेंगे तो सेगमेंट, देखिए यहाँ जो है ये सब जो है सेगमेंट है, जैसे एम ए मतलब एम ए मतलब मैंडिबल होता है, मैंडिबल, एम एक्स मतलब मैक्सिला, इसके बाद या labial, और T one T two T three वही thorax one thorax two thorax three, और इसके बाद ए वन से लेके ए एट तक जो होता है एब्डोमन होता है, और लास्ट में टेल्सन होता है, आपको मिलेगा टेल्सन का। देखिए यदि इनका बात करें तो जैसे जो मैक्सिला होता है इसका ये जो कंपार्टमेंट हुए ना, एक एक कंपार्टमेंट सब, ये जो है पर्टिकुलर ये सब कंपार्टमेंट है। और यहाँ जो ए वाला रीजन दिखाया है ये देखिए इसको पैरा सेगमेंट के लिए दिखाया गया है, क्या है, पैरा सेगमेंट के लिए। तो देखिए जैसे मैक्सिला, ये जो मैंडिबल है, मैंडिबल का पोस्टीरियर रीजन और मैक्सिला का एंटीरियर मिला के आपको एक जो है यहाँ दिखाया गया है पैरा सेगमेंट। क्या दिखाया गया है, इसको कहते हैं पैरा सेगमेंट। तो यहाँ आंधी पर्पज आप दिखाने जैसे स्टार्टिंग बताए थे ना, टोटल 14 सेगमेंट में डिवाइड होता है। तो देखिए यहाँ टोटल जो मिला के आपको 14 सेगमेंट दिखा सकते, जो Segment Polarity Genes होता है वो जो है टोटल 14 सेगमेंट में डिवाइड करता है ड्रासोफिला को। अब देखिए, अब देखिए कुछ केस हम डिस्कस करते हैं, जब केस डिस्कस करेंगे तब जो है सारे कॉन्सेप्ट यहाँ जो क्लियर होंगे। देखिए केस पाई, केस क्या है, the antennapedia provide identity to T two. जैसे हम क्या बताएँ, एंटीना पीडिया जो हम बताए थे, एंटीना पीडिया कौन सा सेगमेंट लेके आ रहा था, टी टू लेके आ रहा था, T two. Why While ultrabithorax to T three, और इसी जगह जो यू बी एक्स था, यू बी एक्स क्या लेके आया, आया, आया था, वो टी थ्री लेके आया था। यदि U B X is inhibitor of antennapedia, यदि समझिए जो यू बी एक्स है, जो यू बी एक्स है यदि यह जो है एंटीनापीडिया का इनहिबिटर है, जो एंटीनापीडिया यहाँ है इसका जो इनहिबिटर है कौन, U B X. If U B X is deleted, यदि यू बी एक्स डिलीट हो जाए तो क्या होगा। यहाँ कितनी इंफॉर्मेशन दिया, एंटीनापीडिया जो होता है टी टू को लेके आ रहा है, अल्ट्राबाइथोरेक्स टी थ्री को लेके आ रहा है, और यू बी एक्स जो इसका इनहिबिटर एंटीनापीडिया का। तो यदि जो यू बी एक्स डिलीट हो जाए तो क्या होगा। देखिए यहाँ एक कॉन्सेप्ट होता है, समझिए वो कॉन्सेप्ट क्या होता है, जो एंटीनापीडिया होता है, समझिए यहाँ जो एंटीनापीडिया है, एंटीनापीडिया जो है इनहिबिट किया जाता है किसके द्वारा, यू बी एक्स के द्वारा। और यू बी एक्स क्या लेके आ रहा था, टी थ्री लेके आ रहा, और एंटीनापीडिया क्या लेके आया, टी टू। तो जो टी टू सेगमेंट हम क्या बताए थे आपको, टी टू सेगमेंट हम बताए थे लेग्स, लेग्स और जो है विंग्स आ रहे थे, और टी थ्री सेगमेंट क्या बताए थे हम, लेग्स प्लस हेल्टर्स आ रहे थे, हेल्टर्स मतलब बैलेंसिंग आर्गन। तो अब देखिए यहाँ होगा क्या, जब अल्ट्राबाइथोरेक्स डिलीट हो जाएगा तो यहाँ अल्ट्राबाइथोरेक्स के यहाँ जो है इसके, इसके प्लेस पे जो है एंटीनापीडिया का जो है एक्सप्रेशन आ जाएगा। इसको याद रखिएगा, अल्ट्राबाइथोरेक्स एंटीनापीडिया क्यों इनहिबिट करता है। देखिए जैसे कोई मैकेनिज्म है, यदि एक जीन पर्टिकुलर दूसरे जीन को इनहिबिट करता है तो उसका ये मतलब होता है यदि वो पर्टिकुलर जीन जो है एब्सेंट हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा, उसके जगह जो है वो प्रायर जीन पहला वाला जो अपना एक्सप्रेशन लेके आएगा। तो यहाँ भी वही सेम थिंग है। जैसे देखिए यदि अल्ट्राबाइथोरेक्स और एंटीनापीडिया में कोई रिलेशन नहीं होता तो अल्ट्राबाइथोरेक्स जो है एंटीनापीडिया को इनहिबिट नहीं करता। आखिर अल्ट्राबाइथोरेक्स एंटीनापीडिया को जो इनहिबिट करके रख रहा तो कोई तो रिलेशन होगा इनमें, तभी इनहिबिट कर रहा है। यदि कोई रिलेशन या इंटरकनेक्शन नहीं होता तो इनहिबिट नहीं करता, इसका कोई मतलब ही नहीं होता एंटीनापीडिया से कि भाई तुम अपना टी टू डेवलप करो, हम अपना टी थ्री डेवलप डेवलप करेंगे। तो अल्ट्राबाइथोरेक्स क्यों इनहिबिट करता है, कोई तो रीजन होगा, तो इसीलिए इनहिबिट करता है। जब अल्ट्राबाइथोरेक्स डिलीट हो जाएगा तो क्या करेगा, एंटीनापीडिया अपना एक्सप्रेशन अल्ट्राबाइथोरेक्स के प्लेस पे भी लेके आ जाएगा। मतलब यहाँ जो यहाँ भी आपको लेग्स और विंग्स डेवलप करवा देगा। क्या डेवलप करवा देगा, लेग्स और विंग्स। मतलब आपको जो है ड्रासोफिला में टोटल फोर विंग्स देखने को मिल सकती हैं। यही कॉन्सेप्ट है यहाँ का। अब देखिए इसी तरह जो केस दो, देखिए जो सेकंड केस है इसमें समझिए केस सॉल्व करेंगे तो जो है आप लोगों को क्लियर हो जाएगा इन्फॉर्मेशन। इसमें क्या है, head region is characterise by the presence of antenna. जैसे ड्रासोफिला में हेड रीजन जो एंटीना वहाँ निकला रहता, दो एंटीना, एंटीना कारण जो है कैरेक्टराइज किया जाता है या पहचाना जा सकता है। Because of expression of homothorax gene, homothorax gene के द्वारा जो है वहाँ एंटीना का जो है डेवलपमेंट होता है। But no legs because the homeotic gene probospedia in adults inhibit the development of legs in head और labial रीजन। लेकिन समझिए जहाँ ड्रासोफिला में समझिए, जैसे ये मान लीजिए ड्रासोफिला है, ये एंटीरियर है, ये पोस्टीरियर है। तो समझ लीजिए ड्रासोफिला के यहाँ जो हेड रीजन में दो जो है एंटीना आ रहा है, समझिए दो एंटीना डेवलप हो रहा है। तो आखिर ऐसा क्या है कि यहाँ ही एंटीना डेवलप हो रहा है, किसी और जगह क्यों नहीं हो रहा है? इसके लिए देखिए इसमें दिया गया, इसमें दिया गया है कि आखिर एंटीरियर रीजन में यहाँ एंटीना ही डेवलप हो रहा है, लेग्स क्यों नहीं डेवलप हो रहा? कोई तो रीजन होगा ना। देखिए वही लिखा गया, but no legs because the homeotic genes probospedia. जो probospedia हम बताए, पीबी जो बताए थे, पीबी क्या करता है, in adults inhibit the development of legs in head और labial रीजन। यह क्या करता है, हेड रीजन में जो है इनहिबिट करता है कि वहाँ लेग का डेवलपमेंट ना हो, probospedia development जो probospedia होता है। If the probospedia is deleted or antennapedia is expressed in the labial region, समझिए क्या होगा, एंटीनापीडिया, देखिए एंटीनापीडिया क्या करता है, एंटीनापीडिया तो टी टू लेके आ रहा था, और टी टू में क्या क्या डेवलप होता है, टी टू में लेग डेवलपमेंट होता है और जो है विंग्स का डेवलपमेंट होता है। और probospedia क्या लेके आया था, probospedia हम बताए थे ना, probospedia देखिए probospedia हम क्या बताए थे, यहाँ आपको लेके आता है probospedia जो होता है, देखिए probospedia यहाँ जो है एंटीना लेके आता है। आप समझिए, अब आइए, अब देखिए यहाँ क्या होता है, जब probospedia जो है एंटीना के द्वारा इनहिबिट किया जाता है, probospedia एंटीना को इनहिबिट करता है, तो अब जब यदि एंटीना, यदि probospedia डिलीट हो जाए या एंटीनापीडिया का जो है एक्सप्रेशन जो है labial रीजन में आ जाए तो क्या होगा, development of legs in place of antenna in the region of head. Head region में जो एंटीना का जो है वो एंटीना जहाँ डेवलप हो रहा था वहाँ आपको लेग्स का डेवलपमेंट मिलेगा। क्यों समझिए, क्योंकि ये जो देखिए जो probospedia और एंटीनापीडिया ये दोनों एक दूसरे को इनहिबिट करते हैं। probospedia क्या है, एंटीना लेके आ रहा और एंटीनापीडिया जो है वो टी टू सेगमेंट लेके आता है। इसके फलस्वरूप जो है आपको लेग और जो विंग्स का डेवलपमेंट मिलता है। तो इसमें से यदि कोई एक जीन, देखिए ध्यान सुनिए, इसका कॉन्सेप्ट यही है, यदि इसमें से कोई एक जीन जो है डिलीट होता है तो वहाँ जो है जो दूसरा वाला वो अपना एक्सप्रेशन लेके आएगा। यदि किसी पर्टिकुलर ड्रासोफिला में probospedia डिलीट हो जाए या इस probospedia यदि डिलीट होता तो यहाँ एंटीनापीडिया लेके अपना जो है एक्सप्रेशन दे देगा, टी टू डेवलपमेंट करवा देगा, जहाँ लेग और विंग्स डेवलप हो जाएंगे। और यदि antennapedia is expressed in the labial region, या तो एंटीनापीडिया का जो है एक्सप्रेशन आ जाए तो उस केस में भी क्या करेगा, लेग्स एट एंटीना, आपको एंटीना की जगह जो है वो लेग्स का डेवलपमेंट मिल जाएगा। तो इस प्रकार देखिए बहुत सारा क्वेश्चन पूछा गया, आप सॉल्व करिएगा जो है, हमें लग रहा है इतना सा पर्पस सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि यही इन्हीं के आसपास जो है आपको क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है। और देखिए कुछ और क्वेश्चन देखिए जो केस में है, if homozygous null mutation in antennapedia, यदि एंटीनापीडिया में कोई म्यूटेशन हो जाए तो क्या होगा। देखिए यदि antennapedia म्यूटेशन हो जाए तो क्या होगा, हम आपको क्या बताए थे, जो probospedia है, probospedia किसको इनहिबिट कर रहा था, antennapedia को। यदि antennapedia और antennapedia जो है इसको इनहिबिट करता है, ये दोनों एक दूसरे को इनहिबिट करते हैं। यदि antennapedia डिलीट हो जाएगा तो यहाँ क्या करेगा, in thorax region at T two site instead of legs antenna develop. क्योंकि यदि यदि antennapedia में कुछ भी हुआ, म्यूटेशन हुआ, डिलीट हुआ, तो यहाँ क्या करेगा, यहाँ जो है probospedia अपना एक्सप्रेशन दे देगा, मतलब यहाँ जो एंटीना डेवलप हो जाएगा, आपको एंटीना का डेवलपमेंट हो जाएगा। और इसी तरह जो केस फोर में if bithorax complex is completely deleted, जो bithorax है यदि कंप्लीटली डिलीट हो जाए तो क्या बोलेगा, जो bithorax यदि कंप्लीटली डिलीट होगा तो उस केस में आपको mesothorax move to posterior region. जैसे ड्रासोफिला में क्या बताया था, T one T two T three तीन तीन सेगमेंट था ना, कौन था, T one T one T two और टी थ्री, तीन सेगमेंट था। तो जो मीजोथोरेक्स मीजोथोरेक्स वाला पार्ट जो वो पोस्टीरियर रीजन की तरफ जो चला जाएगा, क्या करेगा, वो पोस्टीरियर रीजन की तरफ चला जाएगा और वहाँ जो है वो डेवलप करवा देगा। देखिए यहाँ जैसे इन सब के बारे में शॉर्टकट में लिखा गया, जो टी वन होता है, टी वन सेगमेंट क्या करता है, वो लेग्स को ले आता है, इसीलिए एस सी आर जो डेवलपमेंट sex comb reduced जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। और जो टी टू सेगमेंट होता है वो लेग्स और विंग्स लेके आता है, इसके लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल होता है वो antennapedia रिस्पॉन्सिबल होता है। और जो टी थ्री है, टी थ्री क्या करता है, वो लेग्स और हेल्टर्स लेके आता है, जिसके लिए जो ultrabithorax रिस्पॉन्सिबल होता है। यदि ultrabithorax यदि डिलीट हो जाए तो क्या करेगा, T two expressed at the T three position, T three position develop हो जाए। टी टू में लेग्स विंग्स आएगा, इसके अलावा टी थ्री में भी लेग्स विंग्स आ जाएगा, इसलिए आपको जो है फोर विंग्स का आपको जो है ड्रासोफिला देखने को मिल सक मिल जाएगा। देखिए और यहाँ क्या है, यहाँ जैसे हम पर्टिकुलर बताए थे, जैसे labial है, labial probospedia है, deformed sex comb reduced, antennapedia, ultrabithorax, abdomen A, abdomen B. अब देखिए यहाँ जो ए वाले रीजन के जीन है, जो bithorax complex का जीन है, ये तीनों जीन जो antennapedia को इनहिबिट करते हैं, क्या करते हैं, antennapedia को इनहिबिट करते हैं कि तुम भाई तुम आके हमारे रीजन में कोई डेवलपमेंट मत करवाना। और यदि इसी केस में यदि ultrabithorax डिलीट हो जाए जो इनहिबिट कर रहा था, ये antennapedia क्या करेगा, antennapedia फिर इनहिबिट होगा नहीं, जब इनहिबिट नहीं होगा तो इसका जो एक्सप्रेशन बढ़ के चला जाएगा पोस्टीरियर रीजन में, जहाँ जो टी थ्री सेगमेंट डेवलप हो रहा था वहाँ जो जाके अपना जो है वो विंग्स डेवलपमेंट करवा देगा। तो this is all about the Drosophila. तो देखिए ड्रासोफिला में जो तीन क्लास में इतना समय लगता है आपका पर्पस सॉल्व हो जाएगा। तो आप सारे लेक्चर को जो है कंटिन्यू देखिएगा तीनों क्लास को, तब आपको जो है कंप्लीट ड्रासोफिला के बारे में समझ में आएगा। इससे जो है सारे एग्जाम में क्वेश्चन लगभग आते हैं, आपको नेट में भी देखने को मिल सकता है, GATE में भी आता है और मेडिकल वगैरह के एग्जाम में भी आता है। तो आप तीनों वीडियो का ध्यान से देखिए, इसके बारे में क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे, जो जो कुछ प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हैं उनका क्वेश्चन हम लेके आएंगे, डिस्कस करेंगे। तो आप तीनों वीडियो जो ध्यान से देखिए, आपका जो है मे बी इतना जो पर्पस सॉल्व हो जाए जो।